Welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए टॉपिक के साथ। आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं how to calculate plot area. कहने का मतलब किसी भी प्रकार के आपके पास ज़मीन है, अगर आपको नापना नहीं आता है तो इस वीडियो के हेल्प से, इस वीडियो को देखकर, इस वीडियो को सीखकर आप किसी भी ज़मीन का मेजरमेंट आप फाइंड कर पाओगे, एरिया आप निकाल पाओगे। बहुत ही इजी स्टेप है, आपको पूरा इस वीडियो को देखना है। जिस तरह मैंने थंबनेल में दिखाया था उसी प्रकार से यहाँ पे क्या किया मैंने, एक इमेजेस बनाया जो कि A B, A B C D मैंने नाम दिया हुआ है, राइट। सबसे पहले हम समझते हैं लंबाई, लंबाई और चौड़ाई की ज़रूरत पड़ती है। जब भी हम ज़मीन का पैमाइश करते हैं या क्षेत्रफल निकालते हैं तो लंबाई और चौड़ाई की ज़रूरत पड़ता है। अगर इंग्लिश में कहो तो लेंथ और विड्थ का हमें ज़रूरत पड़ता है। तो इसमें देखो लेंथ हमारा कौन-कौन सा है, ये 50 वाला जो है ये हमारा लेंथ है, ये हमारा लेंथ है। और चौड़ाई कौन सा है, ये 40 वाला जो है ये चौड़ाई है, ये वाला भी हमारा चौड़ाई है। क्योंकि ये ज़मीन का जो शेप है ना, ये रेक्टेंगुलर नहीं है। अगर रेक्टेंगुलर होता तो कुछ नहीं करता, लंबाई गुना चौड़ाई कर देता। लेकिन इसमें थोड़ी सी ट्रिक है, आपको क्या करना है, देखो ये अब प्लस ये करना है। लंबाई निकालने के लिए 100 प्लस 50 मतलब 100 आप प्लस 50 करोगे तो 150 होगा, 150, राइट। कितना आएगा 150। और डिवाइडेड बाय क्या करना है 2, क्यों औसत निकाल रहे हैं इसका और इसका एवरेज निकाल रहे हैं। तो 150 डिवाइडेड बाय 2 करोगे तो आपका आएगा 75 फीट। क्लियर है। उसी प्रकार से चौड़ाई जो कि मैंने ये बताया 40 आप प्लस 50, अगर 50 और 40 को जोड़ते हो तो कितना आता है 90। मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ। और उसको 2 से क्या करना है आपको भाग दे देना। भाग देने के लिए क्यों, क्योंकि इसका और इसका औसत या हम इसका इसका एवरेज कहो आप। 90 में भाग देंगे 2 से, मतलब दो भाग में बांटना है तो कितना आएगा 45 फीट। क्लियर है। तो कुछ नहीं निकलना है। एरिया या क्षेत्रफल, एरिया को ही हिंदी में क्षेत्रफल कहते हैं, राइट। तो एरिया इक्वल टू कुछ नहीं, ठीक है। तो मैंने लिख दिया एरिया या क्षेत्रफल, एरिया इक्वल टू क्या होगा, लंबाई गुना चौड़ाई, मतलब लेंथ, लेंथ इंटू विड्थ। अगर वही हिंदी में आप लिखोगे तो क्षेत्रफल इक्वल टू लंबाई गुना चौड़ाई। तो हम क्या करेंगे, लंबाई कितना है हमारा, लेंथ इक्वल टू लंबाई कितना है 75, तो 75 फुट गुना विड्थ कितना है 45 है, तो आपको क्या करना है 45 फुट लिखना है। अगर जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे, जब इसको मल्टीप्लाई करोगे 75 इंटू फोर्टी फाइव अगर आप करोगे 3375, ये क्या हो गया, square feet हो गया।
square square feets, shortcut में एस क्यू एफ टी कह सकते हैं आप। क्या कह सकते हैं? S Q F T. बस इतना ही इजी था। चाहे टेढ़ी प्लॉट रही है, सीधा प्लॉट, सीधा प्लॉट मैंने बता दिया, अगर रेक्टेंगल है तो दो ही मल्टीप्लाई करेंगे, ये चौड़ाई और ये लंबाई। एकदम चकोर में आपको जमीन अगर है तो लंबाई गुना चौड़ाई, औसत निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो सही लगा होगा। तो थोड़ी सी भी सही लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।